नमस्कार आज हम शुरू करते हैं नेच्रल रोस से बनी हुई रोस फ्लेवर लसी आए शुरू करते हैं इसके लिए हमने लिया है घर पे बनाया हुआ दही कुछ शुगर लिया है हमने और ये हमने नेच्रल रोज लिया है जिसकी पंकुडिया हमने अच्छे से वाश कर ली है और ये हमने लिया है कुछ ठंदा पानी अब जो हम लसी बनाने जा रहे हैं वो हम 4 ग्लास लसी बनाने यह है लसी बनाने के लिए हम यह वाला स्पून मोज़ी सबके घरों में मिलता है साइज का स्पून हमने एट स्पून दही हमने इसमें डादा है आप चाहो दो दही थोड़ा कम जादा कर सकते हैं यह हमारा एक स्पून दही हो गया है हमें चाहर कास लसी बनानी है तो हम इसमें यह मीडियम साइज स्पून है हमने इसमें वाल थी फूर स्पून हमने इसमें शुगर एट किया है आप चाहो तो शुगर को थोड़ा कम जादा कर सकते हैं इसमें हमने कुछ ही जो रोज की हम इसमें डाल देंगे इसमें हम दो गलास पानी डालें यह हमने ठंडा पानी लिया हुआ है इस तरीके से हमने लसी बनाने के लिए आर चमच दही दो गलास पानी और चार चमच हमने यह शक्कर डाला है और कुछ हमने रोज की पतिया डालिया अब इसको हम हमने इस मिक्सर को 50 सेकिंड्स के लिए चलाया और आप इसको खोल के देख लीचिए अभी हमारा यह पॉफेक्ट है अब इसको हम ग्लासीज में सर्व कर देंगे कर देंगे कर देंगे अब इसको गार्णिशिंग के लिए हम इसमें रोज की पत्तिया डाल देंगे अब आप देख सकते इसका कलर भी जैसा हमारा अमूल लसी मिलती है अब अचार में कोई भी रोज फ्लीवर लसी मिलती है उस जैसा इसका लाइट पिंग कलर हो चुका है क्वार्णिश म हज तन झाल के हाच़ कि रचेश रोज अघसे का यार्णिश पिंग को değildा ूओ लदवातर ही जैसा अब रा-देंके हैं kalo ग Ke tone D